हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Nisha and welcome back to Nisha's passion. Friends, आज हम बात करेंगे Mamaearth baby rich moisturizing ultra light sunscreen के बारे में। आज मैं इस प्रोडक्ट का review आप लोगों के साथ शेयर करूंगी एंड साथ में मैं ये भी डिस्कस करूंगी क्या सच में sunscreen बच्चों के लिए सेफ है कि नहीं। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे क्या sunscreen सच में बच्चों के लिए सेफ है कि नहीं। तो आंसर की मैं बात करूं तो ना ये डिपेंड करता है बच्चों के एज के ऊपर। सबसे पहले ना न्यूबॉर्न के बारे में बात करते हैं, क्या sunscreen न्यूबॉर्न babies के लिए सेफ है? तो the answer is no. Newborn babies के लिए sunscreen बिल्कुल सेफ नहीं है, क्योंकि न्यूबॉर्न के जो स्किन होते हैं ना वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट एंड डेलिकेट होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, तो इन बच्चों के लिए sunscreen अप्लाई करना सेफ नहीं होता है, क्योंकि sunscreen अप्लाई करने से ना काफ़ी सारे साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, रैश आ सकते हैं, कुछ भी हो सकते हैं। और वैसे भी न्यूबॉर्न के जो स्किन होते हैं ना उसमें कुछ भी अप्लाई करने से पहले हमें बहुत बार सोचना पड़ता है, तो इसलिए I think newborn के लिए sunscreen अवॉइड करना ही बेस्ट है। अभी बात करते हैं sunscreen क्या सब बच्चों के लिए सेफ नहीं है, क्या हम किड्स को भी sunscreen अप्लाई नहीं कर सकते? तो इसके लिए जो आंसर है ना वो है कि sunscreen अप्लाई करने का सही एज है आफ्टर सिक्स मंथ्स। तो बच्चों के एज जब सिक्स मंथ्स हो जाए ना उसके बाद से हम लोग sunscreen अप्लाई कर सकते हैं। और वैसे भी सिक्स मंथ्स अबव के बच्चे जो होते हैं ना उन बच्चों के लिए sunscreen अप्लाई करना मैंडेटरी है। जो बच्चे बाहर खेलने जाते हैं, जो बच्चे धूप में जाते हैं, उन बच्चों के लिए तो sunscreen अप्लाई करना बहुत बहुत ज़रूरी है। सो ना हमें ऑलवेज एक sunscreen रखना चाहिए अबव सिक्स मंथ्स के बच्चों के लिए। वैसे तो हर sunscreen के पैक में लिखा होता है ज़ीरो टू टेन ईयर्स या फिर zero to something years, but मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगी कि ऑलवेज sunscreen अप्लाई करने से पहले ना डॉक्टर के साथ एक बार बात कर लीजिए। डॉक्टर के साथ कंसल्ट करने के बाद ही आप लोग sunscreen अप्लाई कर सकते हैं, नहीं तो सिक्स मंथ्स तक वेट कर सकते हैं। आफ्टर सिक्स मंथ्स आप sunscreen अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अभी बात करते हैं किस तरह का sunscreen हमें चूज़ करना चाहिए बच्चों के लिए। तो mineral based sunscreen always choose करना चाहिए बच्चों के लिए, क्योंकि मिनरल बेस्ड sunscreen ना बच्चों के लिए सेफ़ होते हैं एंड बच्चों के सेंसिटिव स्किन के लिए बिल्कुल परफेक्ट होते हैं। एंड sunscreen परचेस करने से पहले ना हमें ऑलवेज देखना होगा कि जो sunscreen है वो एस पी एफ फिफ्टीन के अबाव है कि नहीं, and U V A and U V B से प्रोटेक्शन देता है कि नहीं। तो इन सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हमें ना बच्चों के लिए sunscreen चूज़ करना चाहिए।
तो चलिए अभी बात करते हैं Mamaearth baby rich moisturizing ultra light ये जो sunscreen है, क्या ये सेफ sunscreen है बच्चों के लिए? तो सबसे पहले ना मैं पैकेजिंग की बात करूँगी, क्योंकि देखिए इस तरह का कार्डबोर्ड का पैक में आता है ये sunscreen एंड बहुत ही अच्छा पैकेजिंग है। एंड अगर मैं अवेलेबिलिटी की बात करूँ तो मार्केट में अवेलेबल है, ऑनलाइन अवेलेबल है, ऑफलाइन अवेलेबल है, आप कहीं से भी परचेस कर सकते हैं। एंड प्राइस की बात करूँ तो ये 50 ग्राम का पैक है जिसका एमआरपी है थ्री डबल नाइन रुपीज़। सो मुझे लगता है ये रिजनेबल प्राइस है। एंड चलिए अभी देख लेते हैं क्या ये sunscreen बच्चों के लिए सेफ़ है। तो सबसे पहले देख लीजिए ये ना मेड सेफ सर्टिफाइड है, डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है। एंड ये sunscreen ना टॉक्सिन फ्री है एंड इसमें है एस पी एफ फिफ्टी एंड ये sunscreen ना harmful U V A and U V B से प्रोटेक्शन देता है। एंड इसमें देखिए इसमें है कैलेंडुला एंड जिंक ऑक्साइड जो कि स्किन को नारिश करता है एंड प्रोटेक्टिव शील्ड बना के हार्मफुल रेज से स्किन को प्रोटेक्शन देता है। तो चलिए अभी इस पैक को ओपन करके देखते हैं इसके अंदर जो sunscreen है वो एक्चुअल में कैसा है। तो देखिए इस तरह का पैक में आता है एंड ये ना पंप पैक है। सो अभी ना इस कैप को ओपन करके मैं दिखाती हूँ आप लोगों को कि sunscreen का कलर क्या है, टेक्सचर कैसा है। तो देखिए वाइट कलर में है ये sunscreen एंड इसके टेक्सचर की मैं बात करूँ तो ये काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, सॉफ्ट है एंड बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर है इसका। एंड ये sunscreen ना बिल्कुल मॉइस्चराइज़र की तरह है, इसको अप्लाई करना बहुत ज़्यादा इजी है, जल्दी से हम इसको ब्लेंड कर सकते हैं और ये ना स्किन में जल्दी से ऑब्जॉर्ब हो जाता है। एंड स्किन में अप्लाई करने के बाद ना कोई वाइट कास्ट नहीं रहता है। एंड देखिए ये sunscreen ना बिल्कुल वाटर रेजिस्टेंट है, जो सबसे बड़ी बात है। आप अगर बच्चों को स्विमिंग पूल में लेके जाना चाहते हैं या फिर सी बीच में लेके जाना चाहते हैं तो ये sunscreen ना बहुत ही अच्छा है। बट वाटर रेजिस्टेंट तो है, बट एवरी टू आवर्स में आपको रीअप्लाई करना पड़ेगा। एंड अगर मैं इसकी फ्रेगरेंस की बात करूँ तो इसमें ना एक बिल्कुल माइल्ड सी फ्रेगरेंस है, इतना ही माइल्ड है कि फ्रेगरेंस शायद आपको ना मिले। सो फ्रेंड्स मुझे ये sunscreen बहुत अच्छा लगता है एंड ये ना सच में वाटर रेजिस्टेंट भी है, मैंने खुद ट्राई किया है। एंड मैं इस sunscreen को कुछ हफ्तों से मेरी बेटी के लिए यूज़ कर रही हूँ एंड ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव है। सो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो को ना मैं यहीं पेंट करती हूँ। Hope you like this video. अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी है ना, सो प्लीज़ दूसरे पेरेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। Thanks for watching this video. Stay happy and healthy. See you again in the next video. Bye bye.